हरे कृष्णा, राधे राधे भक्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर Sandeep bhakti Gyan Ganga में। भक्तों, आज की इस वीडियो में पितृ पक्ष में, जिसे श्राद्ध पक्ष कहते हैं, कनागत भी कहते हैं, इन दिनों हमें अपने घर में विराजमान लड्डू गोपाल जी की सेवा पूजा करनी चाहिए या नहीं, क्योंकि कई सारी जगहों पर इन दिनों पूजा पाठ नहीं किया जाता है। तो यह सभी के घर के अपने नियम होते हैं, इसे जिसे तोड़ना हमारा जो है कोई हक नहीं होता है। तो आपको सारी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी। तो देखिए, हम सभी के घर में लड्डू गोपाल जी विराजमान होते हैं। नित्य प्रतिदिन हम उनकी सेवा पूजा अर्चना करते हैं एक बालक की तरह। उन्हें सुलाना, जगाना, भोग लगाना, स्नान कराना, श्रृंगार कराना। लेकिन एक तीन टाइम ऐसे आते हैं कि महिलाओं को अगर पीरियड्स आदि हो जाते हैं तो वो शारीरिक सेवा नहीं दे पाती हैं। अगर एक बच्चा किसी के जन्म हो जाए तो घर में हमें नहीं पूजा करनी चाहिए। अगर किसी की मृत्यु हो जाए तो लड्डू गोपाल जी की सेवा नहीं होती है, सूतक पातक बोला जाता है। लेकिन इन दिनों में भी अगर हम सेवा करने लायक नहीं होते हैं तो भी हम अपने लड्डू गोपाल जी को कहीं दे देते हैं, अपने किसी जानने वाले को आस पड़ोस में, जिससे कि उनकी सेवा रोकी ना जा सके। तो देखिए भक्तों, अगर श्राद्ध पक्ष है या मृत्यु हो जाती है तो हम अपने बच्चों को कहीं नहीं देते हैं सेवा करने के लिए, तो हम अपने लड्डू गोपाल जी को कैसे दे सकते हैं? तो हम उनके सेवा जो है कैसे करेंगे वो सारी जानकारी अपने देंगे। तो देखिए, श्राद्ध पक्ष में घर में पूजा पाठ नहीं होता है तो आप अपने लड्डू गोपाल जी की जो है किसी और को भी थोड़े दिन के लिए दे सकते हैं। तो देखिए, जैसे ही श्राद्ध खत्म होता है उसके तुरंत बाद ही जो है नवरात्रे लग जाते हैं। तो देखिए भक्तों, लोगों के यहाँ पूजा पाठ बंद नहीं किया जाता है, बल्कि मैं तो कहती हूँ श्राद्ध पक्ष में हमें और ज़्यादा पूजा पाठ करना चाहिए, क्योंकि इस समय धरती पर नकारात्मक और सकारात्मक सभी तरह की ऊर्जा रहती है। हमारे पितृ धरती लोक पर होते हैं और जितनी ज़्यादा हम श्री हरि की, भोलेनाथ की पूजा पाठ करते हैं ना, तो उसका फल स्वरूप हमें हमारे पितरों को भी शांति मिलती है, मोक्ष मिलता है। संध्या के समय हमें दीपक जलाना चाहिए, घंटी बजानी चाहिए, शंख बजाना चाहिए। तो यह सारी चीज़ें हमें ज़रूर से करनी चाहिए, जिससे कि जो हमारे घर में नेगेटिव एनर्जी है वह हमारे घर परिवार से दूर रहे। और पूजा पाठ करने से हमारे पितृ भी प्रसन्न होते हैं और पितरों के प्रसन्नता के लिए, उनके स्वागत के लिए अपने घर के मुख्य द्वार पर दक्षिण दिशा की ओर दीपक जरूर से जलाना चाहिए। अंधकार से जो है प्रकाश दिलाना चाहिए, ताकि वो जैसे हमारे घर में प्रवेश करे तो उन्हें प्रसन्नता हो कि हमारे स्वागत के लिए भी दीपक जलाया गया है। तो देखिए, जैसे हम लड्डू गोपाल जी को दिन में डेली हम अपने लड्डू गोपाल को जगाते हैं, भोग दूध चाय पिलाते हैं, स्नान आदि कराते हैं, श्रृंगार करते हैं, वैसे ही हमें करना होता है। तो देखिए, एक अध्याय आप रोज पढ़ें भागवत गीता की, इससे भी हमारे पितृ को मुक्ति मिलती है। और आपको बस ध्यान रखना है कि इन दिनों में आपको कोई भी नए जो है विग्रह की स्थापना नहीं करनी है, नए कार्य नहीं करने हैं। आप लड्डू गोपाल, राधा रानी या कोई भी विग्रह आप लाना चाहते हैं तो इन दिनों में नहीं लाएंगे। नवरात्रि जब लग जाएंगे तब आप लेकर आइएगा। कोई भी मंगल कार्य इस दिन नहीं किए जाते हैं। जमीन खरीदना, गाड़ी खरीदना, सोना चांदी कुछ भी नहीं खरीदी जाती है, कपड़े भी नहीं खरीदे जाते हैं। और आप घर के लिए राशन ला सकते हैं, नमक का दान किया जाता है, नमक ले सकते हैं। इन दिनों में गृह प्रवेश नहीं किया जाता है, नए मकान की नींव नहीं डाली जाती है। तो इसी तरह से हाँ, जिनके माता पिता दोनों होते हैं वे नए कपड़े खरीद सकते हैं, लेकिन हमारे यहाँ पे नए कपड़े पितृपक्ष में नहीं खरीदे जाते हैं। जैसे आपके यहाँ पर होता हो आप वैसा खरीद सकते हैं। और पितृपक्ष में तो तर्पण जरूर से करना चाहिए अपने पितरों के समक्ष। और क्या कहते आप उनके निमित्त दान दक्षिणा जरूर से निकालना चाहिए। तो इसी तरह से हमें लड्डू गोपाल जी के नियमित जो है स्नान कराना है, जल भोग करना है। तो जो भी आप भोग प्रसाद बनाते हैं घर में, महिलाओं को सिर ढक करके पितरों के लिए बनाना चाहिए। पहला भोग आप अपने लड्डू गोपाल जी के लिए निकालें, उसके बाद अपने पितरों के लिए निकाल करके तर्पण करें। तर्पण जो है घर के पुरुष ही करते हैं। और श्राद्ध पक्ष में जो है पुरुष या महिला कोई भी हो, बाल, नाखून, दाढ़ी, मूछ नहीं कटवानी चाहिए, ना ही बनानी चाहिए। इस बात का ध्यान रखिएगा। घर में तामसिक चीज़ों का भोजन नहीं बनेगा, लहसुन प्याज का जो है प्रयोग नहीं किया जाता है भोजन में, इनसे दूर रखिएगा। और इसी तरह से जो है हमें जो है पितरों के नाम से छत पर दीपक खुले आकाश में जरूर से जलाना चाहिए। अपने पितरों के नाम का दक्षिण दिशा में जलाना चाहिए। इन दिनों में ज़्यादा से ज़्यादा मंत्रों का जाप करना चाहिए। देर रात तक बिना घर से बाहर ना निकले, अपने पितरों के नाम से दान तर्पण जरूर से करना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। और ज़्यादा से ज़्यादा भगवान विष्णु के मंत्रों का जाप कर सकते हैं, या आपने कोई भी नामदान ले रखा है उसका भी नामदान ले सकते हैं। ऐसी कई चीज़ें हैं जिन्हें पितृपक्ष के दौरान खाने से बचना चाहिए, जिनमें सरसों का साग, करेला, काला चना, मसूर की दाल, काली उड़द की दाल, काली सरसों, जीरा, काला नमक और करेला और ककड़ी शामिल है। इन्हें हमें नहीं खाना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। और देखिए, कुछ महिलाओं को मासिक धर्म के दौरान श्राद्ध तर्पण का खाना ना बनाएं। यदि घर में कोई अन्य महिला है तो आप उनसे बनवा सकती हैं, या फिर घर का लड़का भी बना सकता है। पितृ पक्ष के दौरान शाम के समय घर में लड्डू गोपाल का पूजन करें, झाड़ू या अन्य साफ सफाई का काम ना करें, इस बात का ध्यान रखिएगा। और महिला या पुरुषों को शुक्र ग्रह से संबंधित वस्तुएं जैसे चीनी, चावल, दही, दूध आदि अथवा सामर्थ्य अनुसार जो गाय का गौदान पितृपक्ष के दौरान करना चाहिए। ऐसा करने से मनुष्य के उनके पितरों को आशीर्वाद की प्राप्ति होती है।
और श्राद्ध पक्ष में अपने बच्चों को डांटना नहीं चाहिए, इससे हमारे पितृ नाराज होते हैं। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट बॉक्स में राधे राधे।